दोस्तो आज कल ज़ादातर लोग online mobile recharge करना जानते ही हैं चाहे phone pay की मदद से हो, paytium हो या google pay की मदद से हो ज़ादातर लोग आज कल online mobile recharge करते हैं लेकिन अभी भी कई सारे लोग ऐसे हैं जिनहे online mobile recharge करना नहीं आता है तो आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि कैसे आप phone pay की मदद से online mobile recharge कर सकते हैं चाहे आपकी कोई भी SIM हो, Jio की SIM हो, VI की SIM हो, Vodafone Idea या Airtel की SIM हो आप phone pay application की मदद से online mobile recharge बिल्कुल आसान तरीके से आसान भाता में कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले phone pay application को open कर लेना है कुछ इस type का आपको इसमें दिखाई पड़ता है, यहाँ पे थोड़ा सा नीची के तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको एक option देखने के लिए मिलता है mobile recharge का तो यहाँ पे mobile recharge वाले option पे आपने सबसे पहले तो click कर लेना है इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपने अगर यहाँ पे कुछ पहले भी recharge किये हुए हैं तो यहाँ पे आपकी history इसमें दिखाई देने लगती है कि आपने किन-किन number पे यहाँ पे recharge के हुए हैं लेकिन अगर आपने कोई भी recharge यहाँ पे नहीं किया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं search by number और name वाला एक option दिखाई पर रहा है तो जैसे ही आप इसमें click करते हैं, तो आपकी पूरी contact list खुल जाती है जीतने भी contact आपके phone में save हैं, सबकी list यहाँ पे आजाती है आप यहाँ पे name से भी इसमें search कर सकते हैं, और सिधे अपना mobile number डाल की भी इसमें आप search कर सकते हैं तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने अपना mobile number यहाँ पे डाला, तो already यह mobile number मेरे contact list में save है तो यहाँ पे इसका number और नाम यहाँ पे लिखावा दिखाए पर रहा है, तो यहाँ पे mobile number डालने के बाद आपने इसमें click कर लेना है जैसे आप यहाँ पे click करते हैं, तो automatically यह आपको इसमें दिखाई देने लगता है कि यह जो आपने mobile number डाला है, वो कौन सी company का है जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, मेरा जियो का mobile number है, और किस state का यह mobile number है, यह यहाँ पे कुछ इस तरह से दिखाई देने लगता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं, popular में कई सारे plan आपको इसमें दिखाई देने लगते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप इन plan को पढ़के इसमें recharge कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे 299 वाले में मुझे 2GB per day मिल रहा है 28 दिन के लिए, और इसमें unlimited calling रहेगी और इसी हिसाब से कई सारे इसमें plan देख सकते हैं, तो आप यहाँ पे से इन plan को select या choose कर सकते हैं, इसके लावा popular के अलावा smartphone वाले भी अलग-अलग plan इसमें देख सकते हैं, इसके अलावा data add-on वाले भी आप कई सारे plan इसमें देख सकते हैं, इसके अलावा कई सारे और भ पर एक plan इसमें चूज कर रहे हैं जो की 239 रूपीद का है इसमें हमें 1.5 GB पर डे मिलने वाला है और इसकी validity 28 जिनकी रहने वाली है और इसमें हमें unlimited calling भी मिलने वाली है तो plan चूज करने के बाद आपको इसमें click कर लेना है जैसे आप इसमें click करते हैं तो कुछ इस type का आपको इसमें दिखाई पड़ता है इसके बाद आपने simply सी क्या करना है इसमें payment कर देनी है यहाँ पर proceed to pay वाले option पर अगर आप click करते हैं तो इसके बाद आपने अपना bank account इसमें select कर लेना है ध्यान रहे एक चीज़ यहाँ पर आप note कर सकते हैं जो भी recharge का amount है वह 239 रूपीज है लिकिन आपको यहाँ पर phone पे से recharge करने के तीन रूपे इसमें extra लग रहे हैं तो total हमारी अभी हो गए 242 रूपे आपने यहाँ पर अपना वो bank account सेलेक्ट कर लेना है जिस भी bank account इसमें payment करना चाहते हैं bank account सेलेक्ट करने के बाद pay वाले option पर आपने क्लिक कर लेना है और यहाँ पर अपना 6 डिजिट का आपने UPI pin डालके payment successful कर देनी है जैसी आप यहाँ पर payment successful करते हैं तो आपका recharge successful हो जाएगा और जो भी plan आपने लिया है उसका जो benefit है आपके mobile नंबर पर activate हो जाएगा लेकिन अभियाम यहाँ पर कोई भी recharge नहीं कर रहे हैं जस्त यह आपको दिखाने के लिए था तो दोस्तो इस तरह से बिल्कुल आसान तरह के से आप phone pay की मदद से mobile recharge कर सकते हैं थन्यवाद